हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में dharmaj crop guard का जो आईपीओ आने जा रहा है उसके ऊपर हम बात करने जा रहे हैं और यहाँ पे हम इस आईपीओ का कंप्लीट रिव्यू और एनालिसिस करके बताएंगे कि आपको इस आईपीओ में क्या करना है और आप ये सारा वीडियो देखने के बाद खुद से डिसाइड कर सकते हैं इस आईपीओ में APPLY करने की ज़रूरत है या फिर हमें इस आईपीओ में अवॉइड करना है। तो चलिए इस आईपीओ का डिटेल से रिव्यू और एनालिसिस करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम आईपीओ के डेट के ऊपर बात कर लेते हैं। ये जो आईपीओ आपका ओपन हो रहा है 28 ऑफ नवंबर 2022 को आईपीओ ओपन हो रहा है और ये जो क्लोज होगा आपका 30 ऑफ नवंबर 2022 को क्लोज होगा। अगर हम यहाँ पे अलॉटमेंट डेट की बात करें यानी फिफ्थ ऑफ दिसंबर 2022 को आपको पता चल जाएगा कि आईपीओ आपको अलॉट हुआ है या फिर नहीं हुआ है अगर आप इस आईपीओ के लिए APPLY करते हैं तो। अगर आपको आईपीओ का अलॉटमेंट नहीं मिलता तो उसके नेक्स्ट डे यानी सिक्स ऑफ दिसंबर को यहाँ पे आपको रिफंड मिल जाएगा और अगर आईपीओ का अलॉटमेंट आपको हो जाता है तो आपको उसी दिन यानी सिक्स ऑफ दिसंबर को ही ये आईपीओ आपके Demat Account में आ जाएगा। वहीं अगर हम इसके लिस्टिंग डेट की बात करें तो एट ऑफ दिसंबर को ये आईपीओ मार्केट में लिस्ट हो जाएगा। उसके बाद आप चाहो तो मार्केट से भी इस कंपनी के शेयर्स को बाय और सेल कर सकते हो। इसका जो लिस्टिंग है वो आपका बोथ एनएसई और बीएसई पे होने जा रहा है। वहीं अगर हम इसके प्राइस बैंड की बात कर लें तो इसका जो लोअर प्राइस बैंड है वो आपका 216 और अपर प्राइस बैंड है आपका 237 पर शेयर्स। अगर हम लॉट साइज की बात करें तो इसका लॉट साइज है 60 पर शेयर्स और इसका जो आईपीओ साइज है वो भी काफ़ी छोटा सा है, सिर्फ 250 करोड़ का ही आईपीओ साइज है, जिसमें से 35 करोड़ ओएफएस रखा गया यानी ऑफर फॉर सेल रखा गया और लगभग आपका 216 करोड़ का फ्रेश इशू है जो कि पैसा आपका कंपनी के पास जाने वाला है। यानी इस आईपीओ में से मैक्सिमम पैसा कंपनी के पास ही जाने वाला है। अगर हम इसके फेस वैल्यू की बात करें तो इसका फेस वैल्यू रुपीज़ टेन रखा गया है। तो यहाँ पे हमने आईपीओ के इंपॉर्टेंट डेट को देख लिया। अब हम चलिए इस कंपनी के बारे में थोड़ा सा ओवरव्यू देख लेते हैं। तो यहाँ पे अगर हम धर्माज आईपीओ के ऊपर बात करें, धर्माज कंपनी के ओवरव्यू के ऊपर बात करें तो ये आपका एक अहमदाबाद बेस्ड क्या है, एग्रोकेमिकल फर्म है। और ये कंपनी आपका किसमें एंगेजमेंट है, मैन्युफैक्चरिंग, डिस्ट्रीब्यूशन और मार्केटिंग। कौन से प्रोडक्ट का, एग्रोकेमिकल फॉर्मुलेशन, जिसमें आपका क्या क्या आता है, इंसेक्टिसाइड्स आता, फंगीसाइड्स आता, हर्बिसाइड्स आता, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर आता, माइक्रो फर्टिलाइजर और एंटीबायोटिक्स। इन सारे प्रोडक्ट के मैन्युफैक्चरिंग, डिस्ट्रीब्यूशन और मार्केटिंग में काम करता है और ये अपने कस्टमर्स के साथ B to C and B to B business भी करता है। यानी इसके अगर हम प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की बात करें तो काफ़ी डाइवर्सिफाइड इसका प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है। यहीं पे हम कुछ और इसके ओवरव्यू के ऊपर बात कर लेते हैं। कुछ और ओवरव्यू के ऊपर अगर हम बात करें तो ये कंपनी सिर्फ इंडिया में नहीं बाहर भी अपने प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करती है और ग्लोबली अगर हम बात करें तो 20 कंट्रीज में ये अपने प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करती है, जिसमें आता है आपका Latin America, East African countries, Middle East और फार ईस्ट एशिया में ये अपने प्रोडक्ट को सप्लाई करती है। वहीं अगर हम इस कंपनी की बात करें तो इसका जो भी प्रोडक्ट होता है वो इंडिया के ऑलमोस्ट 12 स्टेट्स में सेल किए जाते हैं थ्रू इट्स नेटवर्क। और इसके अगर हम नेटवर्क्स की बात करें तो इसके साथ लगभग 3700 डीलर्स जुड़े हुए हैं। और अगर हम इसके स्टॉक डिपोट्स की बात करें तो लगभग इसका 8 स्टॉक डिपोट है इंडिया में एज ऑन नवंबर 30 2021। इसके अगर हम प्रेजेंस की बात करें तो इसका प्रेजेंस ऑल ओवर इंडिया में नहीं है, लेकिन जो भी आपको एग्रो बेस्ड स्टेट देखने को मिल रहा है उन सारे स्टेट्स में इसका प्रेजेंस हमें देखने को मिलता है। वहीं अब हम इसके आईपीओ ऑब्जेक्टिव के ऊपर बात कर लेते हैं, यानी आईपीओ से जो पैसा मिलेगा उसको ये कहाँ खर्च करने वाला है वो भी आपको समझने की जरूरत है। सबसे पहला आपका ये एक मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी सेटअप करने जा रहा है भरूच गुजरात में ही। उसके बाद अगर हम बात करें तो जो भी वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट होता है उसमें भी ये खर्च करने वाला आईपीओ से जो पैसा आएगा उसमें, बाकी जो भी बोरोइंग्स है कंपनी का उसके पेमेंट और रीपेमेंट में भी ये पैसा खर्च होने वाला और जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए भी पैसा खर्च होने वाला जो 216 करोड़ आईपीओ से आने वाला है। इन सारे पैसा का खर्च कंपनी इन सारे जगहों पे करेगी जो कंपनी के द्वारा बताया गया है। तो यहाँ पे अब हम देखते हैं कि हमें dharmaj crop guard limited IPO में क्यों APPLY करना है, यानी यहाँ पे हम काफ़ी हद तक इंडस्ट्री ओवरव्यू के ऊपर बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले अगर हम ग्लोबल पेस्टिसाइड मार्केट की बात करें तो for the last 4 to 5 years, यानी 2016 से लेके 20 इयर्स, इन 5 इयर्स में जो ग्लोबल पेस्टिसाइड मार्केट आपका ग्रोथ किया है वो 4.3% के सीएजीआर के साथ ग्रो किया है। 2016 में ये जो मार्केट था आपका लगभग आपका था 57 यूएसडी बिलियन में और ये आपका 2022 में इंक्रीज हो गया 67 यूएसडी बिलियन में, यानी लगभग 4.3 सीएजीआर के साथ इन 5 इयर्स में ग्रो किया है। और आने वाले 2 टू 3 इयर्स में उम्मीद है कि एटलीस्ट इंडिया और चाइना जो है वो लगभग आपका 3.4% से लेकर 3.7% के सीएजीआर के साथ ग्रो करने जा रहा है। अगर इस भी सीएजीआर के साथ ग्रो किया, थोड़ा बहुत कम भी सीएजीआर के साथ ग्रो किया, फिर भी ये जो कंपनी आपको देखने को मिल रहा है ये आपका लगभग 10 टू 15% का रिटर्न आपको एनुअली आसानी से दे देगा। यानी इस कंपनी का जो next two, two to three years का प्रोस्पेक्ट हमें देखने को मिल रहा है वो काफ़ी ब्राइट है और काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है अगर हम इंडस्ट्री ओवरव्यू की बात करें तो। वहीं अब हम इसके फाइनेंशियल्स के ऊपर बात करते हैं तो सबसे पहले अगर हम इसके रेवेन्यू के ऊपर बात करें, एफ वाई ट्वेंटी ट्वेंटी में इसका जो रेवेन्यू था वो 199 करोड़ करीब था, जो कि एफ वाई ट्वेंटी वन में इंक्रीज होके हो गया 304 करोड़, एफ वाई ट्वेंटी टू में इंक्रीज होके हो गया 396 करोड़ और first 4 month of F Y twenty three यानी मार्च से लेके अभी तक जुलाई 2022 तक इसका जो रेवेन्यू है वो 221 के करोड़ के करीब है। यानी ये कंपनी उतनी बिग नहीं है, छोटी कंपनी है, आप इसको स्मॉल कैप कंपनी बोल सकते हैं। अगर हम इसके एक्सपेंस की बात करें तो जिस रेशियो से इसका रेवेन्यू इंक्रीज हुआ उसी रेशियो से एक्सपेंस भी इंक्रीज होता हुआ दिखा। वहीं मेन जो हमें फोकस करना वो पैट पे फोकस करना, यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स पे फोकस करने की जरूरत है। एफ वाई ट्वेंटी में इसका प्रॉफिट था लगभग टेन पॉइंट सेवन सिक्स करोड़ के करीब। एफ वाई ट्वेंटी वन में इसका प्रॉफिट आपका इंक्रीज होकर लगभग हो गया ट्वेंटी वन करोड़ करीब, ट्वेंटी पॉइंट नाइन सिक्स। और एफ वाई ट्वेंटी टू में भी ये काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा है और इसका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आपका twenty eight point six nine crore करीब हो गया। और अगर हम first four month of F Y twenty three की बात करें, यानी टिल थर्टी फर्स्ट जुलाई two thousand twenty two की बात करें, तो इसका जो पैट है आपका एटीन पॉइंट थ्री सिक्स के करीब है। और इसी पेज से अगर इंक्रीज किया तो एफ वाई ट्वेंटी थ्री पूरा कंप्लीट होने में इसका पैट आपका फोर्टी से एबव जाता हुआ दिख सकता है, यानी फोर्टी करोड़ से एबव जाता हुआ दिख सकता है। तो देख सकते हैं इसका फाइनेंशियल्स काफ़ी स्ट्रांग दिख रहा है, यानी कंपनी प्रॉफिट पे ज़्यादा फोकस कर रही है और मार्केट को यही चाहिए। मार्केट इस स्टॉक्स को पसंद कर सकता है, इस आईपीओ को पसंद कर सकता है अगर हम फाइनेंशियल्स की बात करें तो। यहाँ पे अब हम इस आईपीओ के वैल्यूएशंस को देखते हैं और उसका कंपैरिजन हम पीयर्स के साथ भी कर रहे हैं और इसके बाद हम फाइनल कंक्लूजन पे आएंगे कि इस आईपीओ में हमें क्या करने की जरूरत है, APPLY करना है या फिर नहीं करना है। सबसे पहले यहाँ पे अगर हम बात करें तो टोटल रेवेन्यू इसका है 302 करोड़ करीब है। अगर हम इस इंडस्ट्री के और भी कंपनी के साथ इसका कंपेयर करें तो ये इस इंडस्ट्री के सबसे छोटी कंपनी लग रही है। मैंने आपको पहले बताया ये आपका स्मॉल कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप अगर हम बात करें तो लगभग आपका 580 करोड़ के करीब इसका मार्केट कैप भी है, यानी मार्केट कैप भी कम है। वहीं अगर हम ईपीएस की बात करें तो ईपीएस भी यहाँ पे ज़्यादा नहीं, ईपीएस भी आपका 8.5 है, इस इंडस्ट्री में सबसे कम अभी तक हमें देखने को मिल रहा है। एनएवी की बात करें तो एनएवी आपका 22.8 के करीब है। और रिटर्न ऑन नेटवर्थ की बात करें तो ये हमें हायर साइड पे देखने को मिल रहा है, यानी इस इंडस्ट्री में इसके बाद जो सबसे ज़्यादा रिटर्न ऑन नेटवर्थ आपको देखने को मिल रहा है वो इंडिया पेस्टिसाइड्स का देखने को मिल रहा है। तो रिटर्न ऑन नेटवर्थ एक हमें अट्रैक्टिव साइड पे देखने को मिल रहा है, यानी कंपनी प्रॉफिट पे ज़्यादा फोकस करे, ये चीज़ यहाँ पे हमें क्लियर कट देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर हम इसके पीयर्स से कंपैरिजन करें तो पीयर्स के मुकाबले में ये उतना ज़्यादा अट्रैक्टिव हमें नहीं दिखता है। यानी अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इस आईपीओ में APPLY करने की सोच रहे हैं तो लॉन्ग टर्म ये उतना ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं होगा, क्योंकि इसका पीयर्स कंपनी काफ़ी ज़बरदस्त है, वो आपको इससे बेहतरीन रिटर्न दे सकता है। तो सबसे पहला पॉइंट, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इस आईपीओ में पैसा लगाने के बारे में सोच रहे हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे आप अवॉइड कर सकते हैं। और इसका जो पीयर्स कंपनी, अगर आपको इसी फील्ड की कंपनी में पैसा लगाना है तो आपको इसका पीयर्स कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत है, वो आपको इससे कहीं ज़्यादा बेहतर रिटर्न दे सकता है। वहीं अब बचता है क्या यहाँ से हम लिस्टिंग गेंस की उम्मीद कर सकते हैं, क्या लिस्टिंग गेंस के लिए यहाँ पे पैसा लगाया जा सकता है, इसके लिए हम आएंगे, लेकिन इससे पहले हम इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम को भी हम देखना चाहेंगे।
यहाँ पे अगर हम इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो as on twenty fourth of November 2022 इसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो है आपका फोर्टी रुपीज़ के आसपास और इसका जो लॉट साइज है वो लॉट साइज है आपका 60 का, यानी यहाँ से जो हमें प्रॉफिट मिलता हुआ दिख सकता है एज ऑन ट्वेंटी फोर्थ नवंबर वो आपका 2400 करीब प्रॉफिट मिलता हुआ दिख सकता है। तो यहाँ पे आप 10% टू 20% का प्रॉफिट आप मिलता हुआ देख सकते हैं एज अ लिस्टिंग गेंस। लेकिन ये आपको कब मिलता हुआ दिखेगा? अगर मार्केट का कंडीशंस ठीक ठाक रहा, जैसा मार्केट कंडीशन अभी है, अगर सेम टाइप ऑफ मार्केट का कंडीशंस रहा तो यहाँ पे आपको 10 टू 20% का लिस्टिंग गेंस आसानी से मिलता हुआ दिख सकता है। लेकिन अगर मार्केट में निगेटिव इंपैक्ट आया, सेलिंग प्रेशर आता हुआ दिखा, तो इसका निगेटिव लिस्टिंग भी होता हुआ दिख सकता है। ये भी चीज़ यहाँ पे रिस्क वाली बात है, ये भी चीज़ आपको कंसिडर करना होगा। लेकिन यहाँ पे आप काफ़ी हद तक लिस्टिंग गेंस की उम्मीद कर सकते हैं। तो अगर आप लिस्टिंग गेंस के लिए इस आईपीओ में पैसा लगाने के बारे में सोच रहे हैं तो आज के डेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप लिस्टिंग गेंस के लिए इसमें APPLY कर सकते हैं। लेकिन APPLY करने से पहले आप एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर कंसल्ट कर लीजिए और जो भी डिसीजंस लेना आपको खुद के भरोसे डिसीजंस लेना है। बाकी हमारा फाइनल डिसीजंस क्या होगा, जिस दिन आईपीओ ओपन होगा उस दिन हम शॉर्ट्स के जरिए आपको अपडेट करेंगे। उसके लिए आपको हमारा चैनल को सब्सक्राइब करने की जरूरत है, तभी वो वीडियो आपके पास पहुंच पाएगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें आपको वो वीडियो मिल जाए। सो, अगर आपको हमारा आईपीओ एनालिसिस वाला वीडियो पसंद आया, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए ताकि इस तरह का आईपीओ एनालिसिस वीडियो हम रेगुलर बेसिस पे आपके लिए लाते रहेंगे। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।